हाय एवरीवन, तो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं अपन यार session Layer, ठीक है। session Layer आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं। एंड इससे पहले यार हमने देख लिया ऑलरेडी कौन कौन सी दो लेयर्स देख ली हैं, दोनों एक बार देख लेते हैं। देखो हमने देख लिया एप्लीकेशन लेयर, हमने देख लिया प्रेजेंटेशन लेयर, ठीक। तो I hope आप लोगों को ये दोनों लेयर्स कम्प्लीटली समझ में आ गई होंगी। और दोनों किसके अंदर हैं, O S I layer, O S I models के अंदर ये दोनों लेयर्स हो चुकी हैं। अब अपन डिस्कस करने वाले हैं session Layer, ठीक है। टोटल सेवन लेयर्स होने वाली है, ओके। ये तो हमने डिस्कस कर ही लिया था, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है seven layers of O S I model, and ये बहुत बार आता है। सो that's why कि हम इसको आपको अच्छे से डिटेलिंग में एक एक चीज़ पढ़ा रहे हैं। एंड कुछ कुछ चीज़ें जो हैं इसमें, कुछ जो लेयर्स हैं वो एक कंप्लीट यूनिट्स भी हैं, तो अपन और डिटेल में सीखने वाले हैं आगे चल के, तो हर एक चीज़ जो है आपकी और क्लियर होती जाएगी, जैसे डेटा लिंक लेयर वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये सब एक कंप्लीट चैप्टर्स भी हैं, ओके, इंजीनियरिंग के अंदर, तो अपन सब देख लेंगे आराम से, ठीक है। तो फ़िलहाल आज इस लेक्चर के अंदर अपन समझने वाले हैं जो अपनी थर्ड, मतलब जो अपना थर्ड लेयर, अगर अपन नीचे से बात करें तो ये भैया session Layer, ठीक है, session Layer या फिर स्टार्टिंग से कहें तो फिफ्थ नंबर की लेयर, लेयर नंबर फाइव जिसको कहेंगे, ठीक है। क्योंकि अपन कहाँ से काउंटिंग कर रहे हैं, यहाँ से, इसको बोलेंगे लेवर, लेयर सेवन, इसको बोलेंगे सिक्स और इसको बोलेंगे फाइव, एंड ऐसे ऐसे नीचे डिक्रीज करते हुए लेयर्स चली जाएंगी, ठीक है। तो ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ सेंडर से रिसीवर के बीच का कनेक्शंस, ओके। एप्लीकेशन लेयर मैं समझा चुका हूँ। तो यहाँ पे अगर मैं डायग्राम बनाऊँ तो ये एप्लीकेशन लेयर से जो भी मेरे पास डेटा आ रहा है वो मेरे प्रेजेंटेशन लेयर तक पहुँच रहा है, है ना। एप्लीकेशन लेयर का काम क्या था कि भैया जो भी सॉफ्टवेयर्स हैं उसमें कुछ कुछ बंच ऑफ प्रोटोकॉल्स जो हैं वो यूज़ होने चाहिए, ठीक है। जैसे browser H T T P, H T P S और फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल यूज़ करता है, ठीक है। ईमेल्स के लिए अपने को अलग मतलब प्रोटोकॉल्स यूज़ होते हैं एंड समथिंग और अलग अलग चीज़ों के लिए, ठीक है। जैसे अगर आप रिमोट डेस्कटॉप के लिए तो वहाँ पे क्या क्या यूज़ कर रहे हो तो वो सब आपके एप्लीकेशंस लेयर का काम हो गया, ओके। यही उसका मेन काम है, है ना। तो ये बात हो गई एप्लीकेशन की। एंड अगर शॉर्ट फॉर्म में प्रेजेंटेशन लेयर समझाऊँ तो प्रेजेंटेशन लेयर अपना जो काम है वो भैया किस चीज़ का डेटा अपना कंप्रेस करता है, उससे पहले क्या करता है, ट्रांसलेट करता है, फिर then data compress करता है एंड जो उसके बाद डेटा को इनक्रिप्ट करके सिक्योरली, है ना, सेंड कर देता है। Then उसके बाद प्रेजेंटेशन लेयर के बाद आती है session Layer. तो जो खेल है वो यही है भैया, layer number five session layer के ऊपर, ठीक है। तो आज इसी को देखते हैं, बहुत ही सिंपल है यार, बहुत ही सिंपल, ठीक है। देखो आप लोगों ने बहुत बार internet चलाया है, ठीक है, और बहुत बार आप लोगों ने, हर एक बंदे ने यार एक बार, एक ना एक बार लाइफ में ऑनलाइन ट्रांजैक्शन तो किया ही होगा, बहुत ही बार किया होगा, डेली उस पर सभी बंदे करते हैं। कुछ क्यू आर कोड होगा ये, है ना, यहाँ पे तुम स्कैनर लगाओगे फ़ोन से, ठीक है, जिसमें भी स्कैनर है तो आप स्कैन करके पे कर देते हो, या फिर अगर आपने आ, किसी भी मतलब लिंक को अगर आप गूगल लिंक्स वगैरह भी स्कैन कर सकते हो ना, गूगल्स में से जो भी लिंक्स आती हैं क्यू आर कोड स्कैन कर सकते हो। तो वही क्यू आर कोड आपने स्कैन किया तो यहाँ पे एक सेशन रहता है, ठीक है, हर एक चीज़ का। मैं बात कर रहा हूँ एक ट्रांजैक्शन का, ठीक है। आपने ट्रांजैक्शन की अगर मैं बात करूँ ट्रांजैक्शंस की, तो ट्रांजैक्शन में यार हमेशा एक सेशन होगा, या फिर आप कभी भी एक लॉगिन या लॉगआउट वाला बात कर ली जाए, लॉगिन या लॉगआउट वाली, ठीक है, तो वहाँ पे भी इनके बीच में एक सेशन इस्टेब्लिश होता है, ठीक है। तो वही अपना काम है, session Layer का काम क्या है, इस्टेब्लिश करना सेशन को, या फिर मैनेज करना, या फिर जो भी कनेक्शंस हैं उनको टर्मिनेट करना, ठीक है। बहुत सारे बार क्या होता है, अलग अलग वेबसाइट्स में आप घुस रहे हो, जैसे कि आप अमेज़ॉन का ही एग्जांपल जो अपन कंटिन्यू कर रहे थे, ठीक है, अमेज़ॉन आपने सर्च किया, ठीक है, आप इस वेबसाइट के अंदर गए एंड क्या हुआ, बीच में internet लैग हो गया या फिर internet बंद हो गया, ओके। अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हो तो लाइट सपोज लाइट चली गई, या फिर है ना, मान लो internet दो मिनट के लिए बंद हो गया, दो सेकंड के लिए, तो यहाँ पे क्या होगा, सेशन आउट लिखा आ जाता है, है ना, तो आप फिर से आपको लॉगिन करना पड़ता है। तो इसका मतलब ये है भाई, जब भी सेशन कनेक्ट होगा या फिर जब भी सेशन इस्टेब्लिश होगा, कनेक्ट नहीं बोलेंगे उसको, इस्टेब्लिश बोलेंगे अच्छी वर्ड्स में, तो जब भी सेशन इस्टेब्लिश होगा बंदा हर एक काम प्रॉपर कर सकता है। तो session Layer का काम क्या है, सेशन को इस्टेब्लिश करना, मैनेज करना और टर्मिनेट करना, ठीक है, टर्मिनेट करना, समझ गए। एक सिंपल सा एग्जांपल दे दिया जाता है, तो अगर मैं आपको सिंपल सा एग्जांपल दूं, एक आप किसी भी किसी भी वेबसाइट में लॉगिन या लॉग आउट कर रहे हो, इनके बीच में एक सेशन मतलब एक कंप्लीट सेशन कहलाएगा, ठीक है। लॉगिन कर रहे हो, आपने कुछ भी काम किया अपना, तो जब तक आप लॉगिन हो वो सेशन चलता रहेगा, बट आपका काम हो गया या आपने उस वेबसाइट को क्लोज़ कर दिया तो सेशन एंड हो जाएगा या सेशन किल हो जाएगा या कनेक्शन जो होगा आपका टर्मिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है वो मेन इंपॉर्टेंट वर्किंग है सेशंस की, बहुत ही सिंपल चीज़ है सेशंस। आई थिंक सभी ने मतलब सारा काम किया होगा, तो session Layer तो इतना ज़्यादा मुश्किल मेरे ख्याल से किसी को पढ़ नहीं रहा होगा, ठीक है, बहुत ईजी चीज़ है, ओके। एंड यहाँ पे जो आपका लॉगिन लॉग आउट वाला है एक कंप्लीट सेशन बना चलता है, ठीक है, ये भी आई थिंक सो पता नहीं होगा जिसको तो पता चल गया होगा। अब यहाँ पे एक बे मतलब एक अच्छा क्वेश्चन आ सकता है, बेस्ट इंटरव्यू क्वेश्चन कह सकते हो या फिर सिंपल क्वेश्चन कह सकते हो, क्या है ना, बता देता हूँ। सेशन क्या काम करता है, ऑथेंटिकेशन, है ना, ऑथेंटिकेशन स्पेलिंग गलत हो गई आई थिंक। तो सेशन क्या करता है, एक ऑथेंटिकेशन, दूसरा क्या करता है ऑथराइजेशन, एक क्या करता है ऑथेंटिकेशन एंड दूसरा क्या करता है ऑथराइजेशन, ठीक है। तो ये सेशन आपको, session Layer, ये दोनों चीज़ें आपको सपोर्ट करती हैं, या फिर जो मेन फंक्शंस हैं वो यही हैं सेशन लेयर्स के। एक कहते हैं भैया क्या, ऑथेंटिकेशन, दूसरा ऑथराइजेशन। इसका मतलब क्या हुआ, दोनों में डिफरेंस, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, दोनों में डिफरेंस आ सकता है। पहला है ऑथेंटिकेशन, दूसरा है ऑथराइजेशन, ठीक है। तो ये मेन फंक्शंस कह सकते हो आप Session Layer का। ओके, लेयर नंबर फाइव है अपनी। अगर मैं स्टार्टिंग से बात करूँ, एप्लीकेशन नंबर को लेयर नंबर सेवन दूँ, प्रेजेंटेशन को लेयर नंबर सिक्स दूँ, तो Session Layer तुम्हारी लेयर नंबर फाइव होती है। एंड इसके अंदर Session Layer का वर्किंग क्या, सेशन का एक्चुअली वर्किंग यही है कि भैया लॉग इन लॉग आउट एक कंप्लीट सेशन करवा देता है, मतलब स्टैब्लिश, मैनेज या फिर टर्मिनेट करना कनेक्शंस को। एंड जो मेन क्वेश्चन है वो यही है, difference between authentication and authorization. अब यार अपन समझते हैं बहुत ही शुद्ध हिंदी में एंड एक एक चीज़ समझते हैं इसके बारे में। पहले मैं बात करता हूँ ऑथेंटिकेशन की, ठीक है। पहला टर्म जो है ऑथेंटिकेशन। ऑथेंटिकेशन क्या होता है, देखो अगर आप एक पेज मतलब लॉगिन पेज की ही सिंपल बात कर लेते हैं तो यूज़र को मतलब चलो वो सब छोड़ो, लॉगिन पेज है, ठीक है, आप लॉगिन, आप पहली बार आए हो तो आप लॉगिन सीधा नहीं कर सकते। आप क्या करोगे, पहले साइन अप, एक साइन अप करके एक ऑप्शन होगा, ठीक है, तो आपको साइन अप करना पड़ेगा पहले। ओके, तो साइन अप करने के लिए कुछ कुछ बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं। नॉर्मल मैं एक पेज की बात करूँ तो यहाँ पे एक यूज़र का नाम डालना पड़ेगा, उसका जो भी उस वेबसाइट है उसका पासवर्ड होगा, ठीक है। अगर अमेज़ॉन की बात कर लेते हैं तो एक वैलिड ईमेल या फिर फ़ोन नंबर होगा, ठीक है, तो ईमेल या फिर फ़ोन नंबर होगा। तो हर एक यूज़र को ये कुछ ऐसी कुछ फिलिंग्स डेटाज हैं जो उसको फिल करने हैं उस पर्टिकुलर वेब वेबसाइट को यूज़ करने के लिए, ठीक है। तो ये कहलाएगा अपना पार्ट ऑथेंटिकेशन, ठीक है, ऑथेंटिकेशन, जी हाँ बिल्कुल सही सुना। ओके, अगर मैं बात करूँ ऑथराइजेशन की, तो ऑथराइजेशन क्या कहलाएगा, ऑथराइजेशन मतलब एक ऑथराइज्ड बंदा है, एक ऑथराइज्ड बंदा है, ठीक है, वही सिर्फ यूज़ कर सकता है उस वेबसाइट को। ओके, जैसे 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 अमेज़ॉन ऐप या फिर अमेज़ॉन वेबसाइट की अगर मैं बात करूँ, इसमें क्या है देखो, क्योंकि अपन अमेज़ॉन एग्जांपल इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि हमने स्टार्टिंग से लेके अभी तक जितने भी लेक्चर्स देखे हैं उसमें यही एग्जांपल लिया गया है, तो बाकी आपको ज़्यादा कंफ्यूज ना करके इसी को कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे देखो बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, एक कस्टमर्स के लिए है ना, जो कि ग्लोबली पब्लिकली जो जो वेबसाइट आपके लिए मतलब ओपन है वो कस्टमर हर एक बंदा देख सकता है, ठीक है। कस्टमर कह लो, यूज़र कह लो, एंड यूज़र कह लो, जो भी कहना चाहते हो उसको, तो वो हर एक वेब हर एक बंदा उस वेबसाइट को नॉर्मली देख सकता है। बट एक ऑथराइज्ड बंदा, ऑथराइज्ड बंदा क्या होगा, जो या तो वेबसाइट मैनेज कर रहा हो या डेवलपर टीम हो या बैकएंड टीम का कोई बंदा हो, उसके लिए कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें खुली होंगी उस वेबसाइट के लिए, ठीक है, कि वो बग फिक्स कर सकता है, ओके, उसका कुछ अलग से पैनल होगा, उसके लिए कुछ अलग से लॉग इन लॉग आउट का कुछ होगा, समझ रहे हो। तो ये कहलाएगा ऑथराइज बंदा, मतलब ऑथराइज बंदे के लिए कुछ ज़्यादा ही चीज़ें हैं, ठीक है, जो वही बंदा यूज़ कर सकता है, ओके। जैसे मान लो यहाँ पे एक बग फिक्स करना है अपने को, तो बैक एंड वैक एंड का कुछ काम है, वहाँ पे बग आ रहा है, तो या तो वो ऑथराइज बंदा उस मतलब लॉगिन करके अपने वो कंप्लीट कर सकता है, ठीक है, या तो फिर उसकी टीम कर सकती है। मतलब कहने का बात है, इसको कहेंगे अपन ऑथराइजेशन, ठीक है। ऑथराइजेशन नाम से पता चला कि एक ऑथराइज बंदा होगा, एक ऑथराइज मतलब टीम होगी, वो क्या करेगी, वो उस काम को मैनेज कर लेगी, ठीक है। और ऑथेंटिकेशन क्या होता है, ऑथेंटिकेशन मतलब एक सेशन यूज़ करना, मतलब सेशन कह लो या फिर स्टार्टिंग में जो अब आप कोई भी पेज फर्स्ट टाइम किसी भी पेज में जा रहे हो तो लॉगिन या साइन अप वाला जो पार्ट होता है, आप उसमें सेशन में स्टार्टिंग का ही काम क्या कर रहे हो, ऑथेंटिकेट कर रहे हो, ठीक है, स्टार्ट ही कर रहे हो। एक बार आई थिंक ये मैंने क्लियर कर दिया है, ओके। एक बार अपन चलते हैं डेफिनेशन पढ़ते हैं एंड इस आपको और ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी और आपको और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, क्या डिफरेंस है ऑथराइजेशन में एंड क्या डिफरेंस है ऑथेंटिकेशन में, ओके। तो चलते हैं। तो ये जो डिफरेंस है ऑथेंटिकेशन वर्सेस ऑथराइजेशन का, ये आप गूगल में जाके चेक कर सकते हो, अदरवाइज़ वीडियो तो फॉलो कर ही रहे हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ठीक है। मोस्ट काम है आपको समझाने का, तो अपना काम जो है वो अपन करके जा रहे हैं, बाकी आप लोग का काम जो है आप जहाँ से पढ़ना चाहते हो वैसा डिफरेंस बिटवीन गूगल में भी करके देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि पॉइंट्स ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट जो कॉन्सेप्ट है ऑथराइजेशन और ऑथेंटिकेशन, मैंने बताया था ऑथराइजेशन अपन किसको देंगे, ठीक है, वो क्या होगा, एक बंदा होगा जो कि पूरा एक्सेस कर रहा होगा, ओके। तो यहाँ पे एक डेफिनेशन ऑथराइजेशन की मैंने बताया ना, एक बंदा होगा या उसकी टीम होगी, वो एक्सेस कर सकती है अपनी चीज़ें एक्स्ट्रा जो जो बाकी यूज़र के लिए प्राइवेट हो सकती हैं, है ना, एंड यूज़र्स के लिए। तो ऑथराइजेशन वही कहलाता है। तो ऑथराइजेशन को अगर मैं देखूँ यहाँ पे आपके सामने बता देता हूँ आपको ऑथराइजेशन क्या हुआ। ऑथराइजेशन भाई ये जो लिखा है लाइन वो पढ़ो एक बार, check a user privilege to access resources, ठीक है, ये कहलाएगा अपना ऑथराइजेशन, समझ गया। बेसिक ही चीज़ है जो मैंने आपको अभी हिंदी में एक्सप्लेन किया। एक बंदा या उसकी टीम, है ना, बैकएंड में अगर या फिर कोई भी चीज़, ज़रूरी नहीं कि बैकएंड का बग फिक्स करे, कुछ भी हो सकता है ना यार, बग फिक्स भी नहीं कर रहा है, डेवलपर टीम है या कुछ भी टीम है जो भी है, तो वो एक प्रॉपर क्या होगा, एक बंदा होगा, वो ऑथराइज बंदा होगा, वो उसके एक्सेस ले सकता है रिसोर्सेज का, ठीक है, इसको कहेंगे अपन ऑथराइजेशन, ठीक है, ये समझ गए ये वाला पार्ट। अब बात करते हैं ऑथेंटिकेशन। ऑथेंटिकेशन क्या था, पर्सन की डिटेल्स, मैंने बताया नेम, पासवर्ड, साइन अप करना या लॉगिन करना, ईमेल, ये सब, ठीक है। तो भाई ऑथेंटिकेशन उसे कहेंगे checks a person detail to identify him, ठीक है। तो ये हुआ, जैसे बंदे ने मोबाइल नंबर एक्सेस, मतलब उसमें साइन अप करने के लिए मोबाइल नंबर और साथ में ओटीपी, तो वो क्या एक वैलिड मोबाइल नंबर है या नहीं है, तो वो हो गया ऑथेंटिकेशन। ओके, आई थिंक ये बात क्लियर हो गई है ना, तो ये अपन ने समझ लिया। अभी चलेंगे पहली डेफिनेशन के ऊपर भी, थोड़ी देर से चलते हैं, अभी जो जो अपना पार्ट क्लियर होता जाएगा वो अपन करते जाएंगे। उसके बाद ऑथेंटिकेशन की ही अगर मैं कंप्लीट बात करूँ तो वेरीफाई यूज़र क्रेडेंशियल्स, ये वेरीफाई करेगा, ठीक है, सिंपल ही चीज़ है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। यहाँ पे क्या होगा, वैलिडेट्स यूज़र्स परमिशन, ठीक है, दोनों में स्लाइटली डिफरेंस है और दोनों जो एक्चुअल कॉन्सेप्ट है ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन वो मैंने आपको बता दिया है, है ना। जो मेन डेफिनेशन है वो ये है वाली है, सेकंड वाली जो मैंने अभी आपको पढ़ाई ये वाली, ठीक है, ये मेन कॉन्सेप्ट है जो कि मैंने शुद्ध हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों प्रॉपर डेफिनेशन के साथ आपको समझा दिया है, ठीक है। बाकी ये जो है ये उसकी एडवां एक्स्ट्रा चीज़ें कह सकते हो, एडवांटेज तो नहीं, एक्स्ट्रा चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है, जो आपको बता सकती हैं। देन ऑथेंटिकेशन की बात करें, अकर बिफोर ऑथराइजेशन, ऑब्वियस सी बात है, है ना, ये पहले ही होना है और ये उसके बाद ही होना है ऑथेंटिकेशन के बाद, ठीक है। ये एक एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जाम्पल जाने से पहले अपन एक बार ऊपर चलते हैं। पहली डेफिनेशन ऑथेंटिकेशन को देखें तो process of confirming the truth of an attribute of a single piece of data claim true by entity, ठीक है। इसका मतलब ये है कि यार जो भी बंदा अपनी डिटेल्स भेज रहा है, फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं अमेज़ॉन में लॉगिन या साइन अप कर रहे हैं कोई बंदा, लॉगिन छोड़ो साइन अप, साइन अप में स्टार्टिंग में यार किसी से भी क्या पूछेगा, बेसिक चीज़ें ही पूछेगा ना कि भाई अपना नाम डाल, है ना, इधर नाम डाल दिया बंदे ने, इधर पासवर्ड रख, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए एक, उसके बाद एक फ़ोन नंबर डाल, है ना, ये दो तो ठीक है बंदा कुछ भी लिख सकता है, बट फ़ोन नंबर वैलिड होना चाहिए। जब भी किसी बंदे ने प्रोडक्ट को बाय किया या फिर कुछ भी किया उसमें, ठीक है, वो चाहता है उसको डिलीवर मतलब ऑर्डर प्लेस करना, तो फ़ोन नंबर में उसकी मतलब ओटीपी आनी चाहिए, समझ रहे हो। तो यहाँ पे क्या होगा, उसकी कंफर्मेशन चेक किया जाएगा कि जो बंदा है, जो इस नामक बंदा है वो सच सही है कि नहीं है, ठीक है। कुछ कुछ फ्रॉड भी कर देते हैं या फिर फेक नंबर, तो इसीलिए ओटीपी का काम क्या है, ओटीपी वन टाइम पासवर्ड आपको यही बताता है कि वो बंदा वैलिड है, मतलब उसी के फ़ोन नंबर पे उसका चालू नंबर है, है ना, एक्टिव नंबर है। ऐसा नहीं है कि ब्लॉक्ड है या फिर बंद है या कुछ भी है वॉट एवर, ठीक है, मतलब चालू नहीं है, नॉन एक्टिव नहीं है, उसका चालू है नंबर जब भी ओटीपी उसने एक्सेस किया है, तो ये ऑथेंटिकेशन बता देता है, ठीक है। बाकी ऑथराइजेशन में क्या है कि उसको एक्सेस गिवन है कि नहीं, जैसे मैंने बताया किसी को सिक्योरिटी रीज़न हो सकता है, बैकएंड में किसी ने काम कर रहा होगा, ठीक है, बग्स फिक्स करने के लिए कोई वेबसाइट्स के लिए, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं ऑथराइजेशन के लिए। एक ऑथराइज पर्सन ही वो चीज़ कर सकता है, ठीक है, जिसको एक्सेस मिल रहा है। हर एक यूज़र, एंड यूज़र थोड़ी ना अमेज़ॉन की वेबसाइट्स को हर चीज़ देख सकता है, कितने आज वो हुए हैं, कितने डिलीवर हुए हैं, ये सब चीज़ें हर एक यूज़र नहीं देख सकता, है ना।
ओके, तो एक प्रॉपर ही बंदे को क्या रहेगी, ऑथराइज्ड होगा, एक प्रॉपर ऑथराइज बंदा है वही एक्सेस कर सकता है ये चीज़ें। डेफिनेशन पे जाते हैं, process of specifying access rights privileges to resource related information security, ठीक है। I think this part is clear, है ना, ये समझ में आ गया। अब अब एक लास्ट जो पार्ट बच रहा है विच इज़ एग्जाम्पल। ओके, तो एग्जाम्पल भी देख लो। A student can authenticate himself before accessing the learning management system of a university, ठीक है। बंदा पहले साइन अप करेगा या फिर क्या करेगा, पहले अपनी अपने आप को ऑथेंटिकेट करेगा, ठीक है, अपना जो भी डेटा है वो चेक करेगा कि एक्चुअल डेटा है कि नहीं। बंदा नहीं चेक करेगा, बंदा रियल डेटा डालेगा एंड जो भी जहाँ पे भी उसने डाल रखा है यूनिवर्सिटी जो भी सिस्टम है उसका, ठीक है, जहाँ से पढ़ रहा है वो चेक करेगी कि एक ऑथराइज्ड सॉरी एक ऑथेंटिकेट डेटा है कि नहीं, ठीक है, वो ये चीज़ हो जाएगी। ओके, ऑथेंटिकेट मतलब यहाँ पे भैया बता तो दिया था क्लियरली, जिसमें क्या होगा, ट्रू डेटा होगा। ओके, फिर बात करें ऑथराइजेशन पे। ऑथराइजेशन पे क्या है, he can access lecture slides and other learning material of the course based on the permission, ठीक है। तो ये अगर उसको परमिशन दी गई है तो ही वो बंदा एक्सेस कर सकता है, अदरवाइज नहीं कर सकता है। Okay, I think this part is also clear. इसमें कहने का मतलब ये है कि देखो, अगर किसी टीचर ने एक बच्चे मतलब बोला है क्लास के अंदर कि जिसके हंड्रेड में से आउट ऑफ सेवेंटी आएंगे उसको मैं स्पेशल नोट्स दूंगी, या आउट ऑफ सेवेंटी प्लस आएंगे, ठीक है, हंड्रेड में से सेवेंटी प्लस आएंगे, उल्टा लिख दिया मैंने, ऐसा लिखना चाहिए था मेरे को कि आउट ऑफ हंड्रेड जिस बच्चे के सेवेंटी प्लस स्कोर होगा उसको मैं स्पेशल नोट्स प्रोवाइड करवा दूंगी। तो वहाँ पे वो बंदा क्या हो गया, मतलब ये जो मार्क्स के अकॉर्डिंग वो बंदा एक्सेस कर सकता है, तो ये हो गया भैया ऑथर ऑथराइजेशन वाला पार्ट। बाकी ऑथेंटिकेट वाला कि हर एक बंदा तो यार टेस्ट तो देना ही चाहता है, वो तो कंपलसरी है, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों में I think difference between clear हो गया होगा। एंड बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मजाक में नहीं पढ़ाया है, अच्छे से पढ़ाया है। क्यों पढ़ाया है भैया, रीज़न है। रीज़न ये है कि आपके इंजीनियरिंग एग्जाम में इसमें डिफरेंस पॉसिबल है पूछा जाने का। दूसरी चीज़ क्या है, session Layer जो इंपॉर्टेंट है, सिंपल है, उसके अंदर यार आपको पता होना चाहिए कि ऑथेंटिकेशन क्या होता है, ऑथराइजेशन टर्म क्या होता है। मे बी इंटरव्यूअर तुम्हारा जो भी होने वाला है इंटरव्यूअर, वो आपसे इस पर क्वेश्चन अराइज कर सकता है, क्वेश्चन पूछ सकता है, एंड आपको एक प्रॉपर इसका जवाब आना चाहिए, ठीक है। बाकी जो session Layer है वो टोटली डिपेंड है भैया स्टैब्लिश करने के लिए, मैनेज करने के लिए और टर्मिनेट करने के लिए सारे कनेक्शंस के लिए, ठीक है। क्योंकि अपन ने जो फ्लो पढ़ा था वही एप्लीकेशन से प्रेजेंटेशन, प्रेजेंटेशन से session Layer पे अपन आ गए। यहाँ पे क्या होता है, नॉर्मल है ना, जो सॉफ्टवेयर है वहाँ पे अपन डेटा एक्सेस कर रहे हैं, वहाँ पे प्रोटोकॉल्स जो जो बंच ऑफ प्रोटोकॉल्स हैं वो सारे यूज़ हो रहे हैं। उसके बाद प्रेजेंटेशन लेयर में वो सब चीज़ें तो वहाँ से पास हो गई थी। यहाँ पे एक ट्रांसलेटर होगा जो कि भैया आस्की या यूनिकोड को बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। एंड अगर उसका जो बाइनरी फॉर्मेट जो है, हाँ, मतलब उसका साइज़ अगर बड़ा होता है तो उसको डेटा कंप्रेस कर भी देता है टेक्स्ट या ऑडियो या वीडियो को, ठीक है।
ओके, तो ये पार्ट प्रेजेंटेशन लेयर का हो गया, या फिर इनक्रिप्ट करके आगे भेज देता है। आगे किसके पास आगे भेज, session Layer के पास आगे। Session Layer क्या करता है, आ, जो भी सेशन है उसको स्टैब्लिश करता है, ठीक है, मैनेज कर लेता है, और कभी अगर internet की प्रॉब्लम हुई तो उसको टर्मिनेट भी कर देता है या सेशन को किल कर देता है। ओके, ये समझ में आ गया, ऑथेंटिकेशन ऑथराइजेशन समझ में आ गया, तो बस ख़त्म है ये आपका session Layer. यहाँ पे अभी तक अपन इसको यहीं पे बाइंड अप करते हैं, आगे अगर समय मिलता है डिटेलिंग में अगर और पूछा जाता है तो वो भी बता दिया जाएगा। अब जो नेक्स्ट लेयर की बात करेंगे which is transport layer, layer number four, ठीक है, transport layer OSI model का। ओके, लेयर नंबर फोर कैसे बोल रहे हैं, नीचे से नहीं बोल रहे हैं, ऊपर से बोल रहे हैं। सेवन सिक्स फाइव हो चुका है, then fourth की बात करेंगे। ओके, तो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। I hope कि आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गए होंगे।